हाई गाईज मैं हूँ प्रनाय और इस वीडियो में आपके लिए होनर 6x फोन की कैमरा रिवियो जो है वो लेके आया हूँ तो चलिए पहले मैं आपको इस फोन की कैमरा पर्फॉमेंस की बारे में जो की डीटेल्स है इसकी फीचर्स है वो बता देता हूँ इसमें आपको मिल जाएगी जोगी है इसका रियर डूएल फेसिंग कैमरा और एक सिंगल टोन LED फ्लेश आपको मिल जाता है तो इस फोन की जो हाइलाइटिंग पॉइंट है वो है इसकी कैमरा और अगर मुझसे आप पूछेंगे तो इसकी कैमरा पर्फॉमेंस यह वो बहुत ही अच्छी है और मैं इसली इससे 10 ADP वीडियो जो है वो अच्छी क्वालिटी में शूर्ट पर सकता हूँ तो चलिए मैं इसके और जो फीचर्स है वो बताता देता हूँ इसमें आपको वाइड एंगल एपर्चर रेंज एफ 0.95 टू एफ 16 का मोड मिलेगा जो कि अगर मैं आपको सीधी बाशा में बोलना चाहूँ तो इसके फ्रॉंट कैमरा से और रियर कैमरा से आप बहुत ही वाइड सेलफी ले सकते हैं यानि कि आप जब सेलफी क्लिक करेंगे तब दो आदमी के जगे आपको तीन आदमी या भी चार आदमी एजीली एक फोटो में जगे हो जाएंगे तो यह बहुत ही अच्छी बात है और पीछे भी आपको बहुत ही वाइड फोटोज देखने को मिलेंगी और इसमें आपको 0.3 सेकेंड का फोकस टाइम भी मिलता है जो की बहुत ही अच्छी है और इसका फोकसिंग भी बहुत अच्छा है और इसमें आपको फेस डिटेक्शन फेज डिटेक्शन और आटो फोकस और सोनी का IMX386 सेंसर भी मिलता है और इसका जो पिक्सल साइज है वो है 1.25 नैनो मीटर का लार्ज पिक्सल साइज और पिक्सल साइज जो है वो बैटर नौइस पर्फोमेंस के लिए मतलब की नौइस कैंसलेशन के लिए वो बहुत ही अच कम हो तो आपकी पिक्चर बहुत ही अच्छी आएगी तो अवर ओल इसके कैमरा पर्फोमेंस बहुत ही अच्छी है और इसमें आपको लो लाइटिंग में भी अच्छा फोटो देखने को मिलता है तो चलिए मैं आपको टाइम वेस्ट ना करके इसके कुछ सेंपल फोटो औ मैंने क्लीक किये है ये सब आउट डूर कंडिशन में है तो आप देख सकते कि जो बोके एफ़ेक्ट है और जो फोकसिंग पावर है वह भूत इह अच्छी है और इस फोटो में आपस देख़े कि डाइट संलाइट आके गिर रही है और फिर भी जो किए है यह अच्छी फो को कुछ indoor shots भी दिखायूंगा तो यह कुछ indoor shots है यह देख सकते के artificial light में इसको मैंने क्लिक किया है और यह कुछ focus करकी इसको मैंने क्लिक किया है तो मैं अब देख सकते कि अच्छा focus करता है और आपको focusing में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यह भी कुछ focus samples है तो देख लीजे और यह जो मैंने फ्लेश लाइट से क्लिक किया है यह भी इंडोर कंडिशन यह इसके कुछ और कंडिशन्स है लाइटिंग कंडिशन्स यह थोज़े आउटडूर है और आप देख सकते फिर भी और यह जो मतलब क प्रॉड के mode है वो नॉर्मल है और मैंने कोई और mode इस पर जैसे कि beauty mode या फिर कोई और mode इस पर अभी भी नहीं दिया है तो आप देख सकते इसका camera यह फ्रॉंट कैमरा है और बैक केमरा भी मैं आपको शोग कर देता हूँ और गाइस यह है इसकी बैक कैमरा की जो इसकी box है और focusing power भी आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पर focus करूँ तो यह focus कर लेता है और अगर मैं यह object फीर से लाओ तो यह तुरंद focus कर लेता है तो focusing speed अच्छी है और tap to focus तो available है तो आप देख सकते हैं और detailing भी अच्छी है अगर थोरे पास भी लाओ तो भी यह बहुत ही clearly object को show करता है जैसे कि last video में वीवो phone से यह थोरे clear नहीं आया थे लेकिन इस honor 6x से यह बिल्कुल clear आ रहा है है यह जो writing है तो आप देख सकते कि जो यह छोटे हैं वो भी दिखाय दे रहा है और इसका audio भी इसी के mic से record हो रहा है तो आप देख लीजे ठीक से के कुछ और samples है इसका focus जो है वो दिखाने के लिए आप देख सकते कि यह बहुत ही अच्छा focus कर रहा है मैं tap to focus इसमें use कर रहा हूँ और इसमें एक option भी है जहाँ पे आप object focusing एक option है अगर आपने उस option को on कर दिया तो आप जिस object में touch करेंगे उसको यह तुरंद focus कर लेगा और और autofocus है तो थोरा सा अच्छा है तो आप उस option को भी use कर सकते है और इस phone के camera में बहुत सारे options है जो की बहुत ही अच्छी है इसकी camera की performance के लिए और outdoor conditions में मैं आपको कुछ shots दिखा देता हूँ तो guys यह है इस honor 6x phone की front camera की एक video sample आप देख सकते के इस phone की जो front camera की video quality है और audio भी इसकी front camera से ही मैं record कर रहा हूँ तो आप इसको judge कर लीजिए और इसकी front camera जो है वो 8MP की है और इसमें कोई image stabilization मतलब की हाँ ऐसा ही कुछ नहीं है तो आप देख लीजिए guys यह है honor 6x की back camera से एक video quality video sample तो आप देख लीजिए इसकी back camera है इसकी video quality कैसी है और आप खुदी judge कर लीजिए focusing भी मैं आपको दिखा देता हूँ और इसमें है आपको मिल जाएगा 13MP का back camera तो आप focusing भी देख सकते हैं और audio भी इसकी back camera से ही मैं record कर रहा हूँ मतलब कि इसकी microphone से तब इसकी focusing भी देख सकते हैं और camera quality भी तो guys आपने तो देखी लिया होगा कि इस phone का camera का जो video और picture quality है बोथ indoor और outdoor conditions में कैसा है तो आप खुदी decide कर लीजिए कि इसका camera performance जो है वो दूसरे phone से कितना अच्छा है और मुझे जो लगता है कि मैं पहले Redmi Note 3 यूज़ करता था उससे इसका camera performance जो है अगर उससे Redmi Note 3 से मुकाबला करे तो इसका बहुत ही अच्छा है और Redmi Note तो इसके पास में भी नहीं आता और हाला कि performance के side में यह इतना अच्छा नहीं है लेकिन आप फिर भी अगर camera आपकी highest priority है मतलब कि आप एक phone सिर्फ camera के लिए लेना चाते है और ज्यादा video shooting और recording मतलब कि pictures आप लेंगे तो आपके लिए यह phone best है और आपको कोई और phone देखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है तो आप यह phone बीना जिजक से ले सकते है और performance के तरफ से अगर बात करूँ तो यह performance के तरफ से भी इतना बुरा नहीं है इतना heating नहीं होता और gaming अगर आप करना चाहे तो क्या बोलते है अगर Asphalt 8 आप खेलेंगे तब आपको कुछ laginess दिखाई देगा लेकिन कोई और भी heavy games है जैसे कि Nova 3 और क्या बोलते है उसको Nova 3 या फिर जो कि Asphalt 8 में आपको कुछ laginess दिखाई देगा और display quality बहुत ही अच्छी है जो कि camera performance को मुझे लगता है थोड़ा सा enhance करता है और camera इसकी बहुत ही अच्छी है तो guys इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और अगर आप इस phone को लेना चाहते है तो आप जरूर लीजिए लेकिन अगर आपका camera main priority है तो ही तो अगर 2017 में अब तक मतलब कि February मन तक camera के लिए ये best phone है तो आप इसको ही camera के लिए लीजिए तो guys अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपको रोज ऐसे वीडियो लाता रहू और आप सबको एंडरिटेन करता रहो तो थेंक यू गाइस